ससुर भीमराव तामगाड़गे ने अपनी बहू करिश्मा को चौथे माले से धक्का देकर नीचे फेंक दिया था। इस बात का विरोध करते हुए राष्ट्रीय ओबीसी मुक्ति मोर्चा के अध्यक्ष नितिन चौधरी ने तमाम कार्यकर्ता के साथ पीड़िता करिश्मा से मुलाकात कर पीड़िता के साथ पूरी ताकत से खड़े होकर उसे न्याय दिलाने के लिए हर संभव कोशिश करने की बात इस मौके पर कही गई।
हाल ही में बहू करिश्मा के ससुर भीमराव तामगड़गे ने चौथी मंजिल से बहू करिश्मा को धकेल कर नीचे गिरा दिया था, जिससे करिश्मा मौत के मुंह से तो बच गई, लेकिन उसकी रीढ़ की हड्डी से लेकर संपूर्ण शरीर की हड्डियां पूरी तरह से टूट चुकी है। करिश्मा तिल-तिल मर रही है। हुडकेश्वर पुलिस के गिरफ्त से अभी भी ससुर भीमराव तामगाड़गे फरार है। INBCN NEWS ने जब ये घटना की न्यूज बताई तो कई संगठन पीड़ित करिश्मा की ताकत बनकर आगे आ रहे हैं। शहर की ऐसी एक संगठन राष्ट्रीय ओबीसी मुक्ति मोर्चा के अध्यक्ष नितिन चौधरी, अधिवक्ता यादव मैडम, चौधरी मैडम, नारायण चिंचोने सहित कई कार्यकर्ता करिश्मा से मिले। करिश्मा को धीर देते हुए उसकी मां से बातचीत की। इस मौके पर राष्ट्रीय ओबीसी मुक्ति मोर्चा के कार्यकर्ताओं ने पीड़ित करिश्मा के आरोपी ससुर के खिलाफ जोरदार विरोध प्रदर्शन किया।
करिश्मा को न्याय मिलना चाहिए। करिश्मा को न्याय मिलना चाहिए। करिश्मा को न्याय मिलना चाहिए।
आवाज दो, हम एक है। आवाज दो, हम एक है। करिश्मा को न्याय मिलना ही चाहिए। करिश्मा को न्याय मिलना ही चाहिए।
इस घटना की कड़ी निंदा करते हुए पदाधिकारियों ने INBCN समक्ष बातचीत की।
मिलनी चाहिए। आरोपी को सजा मिलनी चाहिए।
हुडकेश्वर पुलिस मुर्दाबाद,
मुर्दाबाद, मुर्दाबाद।
हुडकेश्वर पुलिस
मुर्दाबाद, मुर्दाबाद।
करिश्मा को न्याय मिलना चाहिए, इस मांग को लेकर आज करिश्मा के घर के सामने में ये तमाम आंदोलनकारी यहाँ पे मौजूद है। आइए उन्हीं की जुबानी ज-, जानना चाहेंगे कि आखिरकार ये आंदोलन करने के पीछे का उनका उद्देश्य क्या है। मैम, आप बताइए कि आज क्यों ये आंदोलन किए जा रहे हो आप?
ये इसलिए किया जा रहा है क्योंकि इतने दिसंबर के आखिरी हफ्ते में गई वो घटना घटी है, उसके बावजूद भी अभी तक उसके घर के जो लोग फरार है, जिन्होंने ये, अ, लड़की के साथ बेसलूकी की है, उन सभी को ढूंढकर पुलिस ने तुरंत, अ, उनको बेल यदि मिली होंगी तो वो गलती भी सुधारनी चाहिए, क्योंकि जो कलम लगाए गए हैं उसके बारे में वकील बोलेंगे, लेकिन उसका पति भी पूरे तरह उसमें बेगुनाहगार है। वो लड़की का सेक्सुअल हैरेसमेंट से लेके ये सब बातें वो लड़की ने आज हमको कही है, क्योंकि पति का उससे क्या रिलेशन है ये भी एक क्वेश्चन मार्क है, और इसलिए उसको भी इस केस के अंदर में सजा मिलने की ज़रूरत है, ऐसा मुझे लगता है।
तो
उन लोगों के ऊपर में कानूनी कार्रवाई हो, ऐसा इनका मानना है। इस समय में हमारे साथ में अधिवक्ता है, आइए उनसे जानना चाहेंगे। मैम, क्या कहना चाहोगे, आज आप ये तमाम लोग आंदोलन कर रहे हैं यहाँ पर?
हमने करिश्मा से प्रत्यक्ष मुलाकात की और उन्होंने जो हमको बताया वो बहुत सीरियस ऑफेंस है, सेक्सुअल हरासमेंट है। उनके हस्बैंड ने उन्हें तब कहा कि रिलेशन के समय उनको जलती हुई सलाख डालूंगा करके, तो ये बहुत गंभीर विषय है। और पुलिस ने इस जिस तरह से लिखा है उसे उन्हें बेल मिली है और आरोपी फरार है। तो पुलिस की निष्क्रियता इधर दर्शाती है कि ऐसे कैसे हुए आज के मोबाइल के युग में सब ट्रेस हो जाते हैं, मोबाइल नंबर ट्रेस होते हैं, आरोपी पकड़ में आते हैं, मगर इधर हुडकेश्वर पुलिस कुछ ध्यान नहीं दे रही है और बराबर न्यायालय के समय उन्होंने पक्ष रखा नहीं और न्यायालय ने उनको बेल दी है। और जो ससुर जी मेन है 307 जिनके अगेंस्ट में सीरियस क्राइम, क्राइम है, वो अभी तक एब्सकॉन्डिंग है। तो nagpur के बाहर कैसे गए वो और किसकी निष्क्रियता है, इसलिए हम गृह मंत्रालय से भी निवेदन देंगे कि वो इस इसमें दखल दे करके।
मैम, आप क्या कहना चाहोगे?
नहीं, मैं एक यही कहना चाहूँगी कि जो करिश्मा आज बेड, बेड के ऊपर सोई है, आज उसकी हालत इतनी गंभीर है कि आज वो अंत तिल तिल वो जल के मर रही है वो लड़की, उसको न्याय मिलना चाहिए। उसके लिए हम आंदोलन करेंगे, यहाँ तक कि हम गृह मंत्रालय को हम लेटर देंगे और उसको हम जो न्याय मिलना चाहिए वो देंगे और जो आरोपी है उनको गिरफ्तार होना चाहिए, उनको सजा होनी चाहिए।
अगर करिश्मा को न्याय नहीं मिलता है तो ये लोग बड़े पैमाने पे आंदोलन करने की इन्होंने बात कही है। आपको हम बता दें कि महाराष्ट्र में भी ये जो बात है ये पूरी तरह से फैल चुकी है और INBCN NEWS ने इस घटना को पुरजोर तरीके से बताया है। इस समय में हमारे पास राष्ट्रीय ओबीसी मोर्चा के अध्यक्ष नितिन चौधरी जी है, आइए उनसे जानना चाहेंगे। सर, आप बताइए, आप क्या कहना चाहोगे?
सबसे पहले तो मैं आपका धन्यवाद करना चाहूँगा क्योंकि ये गंभीर मसले को आपने उठाया, जनता के बीच में पहुँचाया, हजारों लोगों को पता चल गया, लोग संवेदनशील होकर इस मामले में अभी दखल अंदाजी करने आए। महिला जो आई है यहाँ पर, कार्यकर्ता जो आई है, वो उसी दखल को लेकर यहाँ पर आई है। अत्यंत गंभीर मामला है, बहुत सीरियस मामला है। हम लोग कहते हैं कि महिला को न्याय देंगे, हम लोग कहते हैं कि फास्ट ट्रैक कोर्ट बनाएंगे, हम लोग कहते हैं कि नए-नए कानून बनाएंगे, नए-नए कानून बनते जा रहे हैं लेकिन वारदातें होती जा रही है। एक बहुत ही गंभीर मसला है, पढ़े लिखे लोगों के बीच में हुआ ये मसला है। दोनों भी मियाँ बीबी पढ़े लिखे थे, करिश्मा भी पढ़े लिखे, उनके पति भी पढ़े लिखे, लेकिन जिस तरीके से हरासमेंट हुआ है, जिस तरीके से ये वारदात हुई, गंभीर मसला है। माननीय गृह मंत्री nagpur शहर के हैं, वो सम्मान लोग करते हैं उनका, बहुत संवेदनशील व्यक्तिमत्व है उनका, गृह मंत्रालय का, उनका भी खुद का है, वो बहुत तुरंत दखल के धनी रहे हैं, लेकिन उनके ही गृह गांव में इस तरीके से घटना होती है और तमाम बातें यहाँ पर जो उजागर हुई है उससे पता चलता है कि इस मसले को उस गंभीरता से संबंधित पुलिस स्टेशन ने नहीं लिया, ऐसा लगता है मुझे। और साथ-साथ में जो गुना दाखिल हुआ है वो भी गंभीर तरीके से होने के बावजूद भी वो फरार है। तो ये मुझे लगता है कि ये गृह मंत्रालय के ऊपर में एक धब्बा लगने जा रहा है। तो मैं गृह मंत्रालय से भी दरखास्त करूंगा कि आपके सम्मान के लिए, आपकी जो संवेदनशीलता है, हम लोग मानते हैं आप बहुत संवेदनशील है, तो आप संबंधित गृह जो अभी आप पुलिस स्टेशन है उसको कहे कि तुरंत इसके ऊपर कार्रवाई, और जो बेल हुई है उनके, मुझे लगता है कि कैसी बेल मिल सकती है उनको, इतना गंभीर मसला है वो। और साथ साथ में वो जो जिसके ऊपर में दफा दर्ज है वो तो फरार है। हम तो तुरंत पकड़ते हैं, हमारी पुलिस, महाराष्ट्र की पुलिस तो कहते हैं कि नंबर वन पुलिस है, और एक व्यक्ति तीस तीस दिन फरार रहता है, ये मानने को हम तैयार नहीं। पुलिस तो तुरंत कार्रवाई करे। और साथ साथ में ये मैं कहना चाहूँगा कि वो लड़की जो है जिसके ऊपर ये वारदात हुई है, गंभीर मामले में है वो, और अस्पताल में दाखिल थी, अभी घर में है, उसकी हालत देखने के बाद पता चला अर्धमेली है वो। और मुझे लगता है कि सरकार ने और साथ साथ में जो भी हुआ है उसको लेकर वो जो खर्चा होगा उसके लिए अस्पताल का खर्चा है, और साथ साथ में उनके परिवार के ऊपर में जो घटना घटी होने से उनके ऊपर शोक आया है, उसको ध्यान में रखते हुए तुरंत ये महिलाओं को अस्पताल का खर्चा सरकार उठाए। और जो भी होता है, एक मुझे लगता है कि हो सकता है कि जो घटना करिश्मा के साथ में हुई है, अस्पताल उसको ठीक करने की कोशिश करेंगी, डॉक्टर उसके लिए प्रयास करेंगे, और सरकार भी इसमें दखल लेकर अच्छे से अच्छे अस्पताल में और अच्छे अच्छे से ट्रीटमेंट वो संबंधित करिश्मा को मिले, ऐसा मुझे लगता है। और ये न्याय महाराष्ट्र की सरकार करेंगी, ये पुलिस भी करेंगी, ऐसा मुझे विश्वास है। और हम लोग लगे हैं, हम लोग इसको छोड़ने वाले नहीं है। जब तक करिश्मा को पूरा न्याय नहीं मिलता तब तक हमारा संगठन इस आंदोलन में रहेगा, इन महिलाओं के साथ में रहेगा, अंतिम न्याय तक हम लोग लड़ते रहेंगे। इसके साथ में मैं खास करके जो यहाँ पर इस मसले को लेकर आए BCN news और बाकी भी जो तमाम अखबारों ने इस मामले की दखल ली है, मैं तमाम लोगों को शुक्रिया अदा करता हूं, क्योंकि संवेदनशील मामले में हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग जनता को जागरूक करते हुए हम भी न्यायवादी बने, हम भी संवेदनशील बने, ऐसा मुझे लगता है। और इसी को लेकर राष्ट्रीय ओबीसी मुक्ति मोर्चा करिश्मा के साथ में पूरे ताकत के साथ में रहेगा, ये विश्वास दिलाते हैं। करिश्मा को न्याय मिलना ही चाहिए। करिश्मा को न्याय मिलना ही चाहिए। गुनाहगार को गिरफ्तार करना ही चाहिए। गुनाहगारों को गिरफ्तार करना ही गुनहगारों को गिरफ्तार करना ही चाहिए।
अब करिश्मा को न्याय मिलना चाहिए, गुनाहगारों को जल्द से जल्द गिरफ्तार करना चाहिए, ऐसी मांग को लेकर पूरे राज्य में ये घटना का पुरजोर विरोध किया जा रहा है, आंदोलन किए जा रहा है। इसी क्रम में आज राष्ट्रीय मुक्ति मोर्चा के अध्यक्ष नितिन चौधरी और शहर की जानी मानी अधिवक्ता के साथ तमाम सामाजिक स्वयंसेवी संगठन के महिला यहाँ पे बड़ी संख्या पे मौजूद है। हर कोई करिश्मा तामगाड़े को न्याय देना चाहता है, क्योंकि ससुर अभी फरार है। क्योंकि जब इनसे बात की तो उन्होंने ये कहा कि ससुर ने उन्हें चौथे मंजिल से धक्का देकर नीचे गिराया है। अब जो पीड़ित करिश्मा है वो तिल तिल मर रही है, सांसें जारी है, मगर शरीर पूरी तरह से मृत पाया जा रहा है। ऐसे में उसको न्याय कब मिलेगा, एक देखने वाली बात होगी। राज्य सरकार इस ओर ध्यान दे, पुलिस प्रशासन इस ओर ध्यान दे और जल्द से जल्द ऐसे पीड़ित उस बच्ची को, उस करिश्मा को न्याय दे, यही समय की मांग है। कैमरा पर्सन माइकल के साथ संजय मीरे, INBCN news, nagpur.